हैलो फ्रेंड सच्छिकल सारे नू वेलकम टू पंजाब एक्जाम अड़ा दोस्तो अजसी इंडियन कोशिशन या फिर इंडियन बॉल्टी दे मोस्ट इंपोर्टन कोशन कवर करांगे एक कोशन किसे ने किसे एक्जाम दे विच जरूर पुछे गए ने आई होप आणवाले जिनने भी पंजाब लेवल दे एक्जाम है गया है उना विच भी कोशन देखन नो मिल सकते हैं इसकर के एड़ा सेशन है गाज़दा मोस्ट इंपोर्टन रहेगा इसकर के वीडियो नो लास तक जरूर देखियो ठीके जी शुरू करते हैं उस तो पहला सब्सक्राइब किता थे चैनल नो जरूर सब्सक्राइब कर लो बेल आइकन नो दबा दो ताकि जड़ी वी वीडियो आप लोड करिए उस तो इलावा सब्सक्राइब चैनल भी है गया उन्हों भी तुसी जोइन कर सकते हो और थे आप हार एक वीडियो दा पीडियेफ ही हैं साथ इंडियन कोंस्ट्यूशन दे केडे पार्ड दे विच है गी है ते इजी कोशन है गया यह हैगी है पार्ड फवर दे इस तो इलावा अगर एक होर कोशन दी गल करिए जड़ा कि पुच्छा जादा है उन्हों ता नों पता कि जड़ा इस तो अगर वी तो सिड़ा कोशन दी गाड़ाँ सिक्ट नहीं है आड़ वी तुसी देख लाना है ठीक है एक तुसी याद रखनी है कि 42nd Constitution Amendment Act 1976 दिन आल जड़ी फंडामेंटर ड्यूटीज है गी है वो साथ एक उस्टिउशन दे विच एड़ होई है सी गिया इस तो इलावा भी एक कोशन बंदा पॉनावंटर के लिचां ह्यांता पॉनाव साहर मतलव अब इस तैम अश्टियज या प्रम बंदामेंटर देखनी कोशन रहे हैं गळाए को सिनौन धी फंड़ गाल करते हैं थोड़ी फंड़ी फंडामेंटर ड्यूटीस देबी कर न फंडामेंटर राइस था तनु पता होने चाहद है कि जड़ा तीसरे पार्ट दे विच है गी है यह वी तुसी याद रखनियां गाल आटिकल बारन तो लेकर पैंथि तक आर्टिकल है गया थे फरनमेंटर राइस थे ना लग दे पार्ट खड़ा है पार्ट फरी नेक्स वाद दे अपने नेक्स कोश्शन वाल next question है गया which article of the Indian constitution did Dr. B.R. Ambedkar termed as heart and soul of the Indian constitution मतलब की ऐसा केड़ा article है गया Indian constitution दा जिन्हों Dr. B.R. Ambedkar जी heart and soul मन्देशी के Indian constitution दा तो ए है गया article 32 ठीक है एक आल तुसी याद रख नहीं है question काफी exam से विचे पुछे जाना है कि heart and soul Indian constitution दा B.R. Ambedkar जी ने किनों क्या सीगा ते ए सीगा article 32 article 32 है कि विससे इदा नाम है गया right to constitutional remedies ठीक है right to constitutional remedies ते आर्टिकल 32 दे विचे क्या की गया ते ए भी तुसी याद दखना है कि दे विच क्या गया कि जे कर किसे तरह साथ डे जड़े fundamental rights है कि जड़े पार्ट 3 दे विच आंदे है आर्टिकल 12 तो लागे 25 तक जे ओ किसी ना किसी करके जेड़े fundamental rights है गया वोईलेट हूं दे है ते जे कर अपना ना नो enforce कराना है ते अपना डारेक्टली सुप्रीम code दे विचे जा सकने है ठीक है अपने fundamental rights नो enforce करान दे लाई सुप्रीम code दे विचे जा सकने है केड़े आर्टिकल दे विचे लिख्या है चीज आर्टिकल 32 दे विचे ठीक है ये तुसी गल या दखनी है ये वी गल तुसी या दखनी है कि Article 32 दे अंडर ही rates हां दिए है ठीक है ओ मैंतर नो आर्ण वली वीडियो दे विचे पड़ा मांगा के जन्या वी rates है गिया है ठीक है एवी गाल तुसी या दखनी क्योंकि rates से जन्या वी हां गिया ओ भी Article 32 दे विच आ दिया है गिया The next question वाल वद्धिया the next question है who is the first law officer of the country first law officer कौन हों दा साड़े country दा साड़े constitution ने ऐसा दर्जा किन्नू दिता होया ते ए है गया है attorney general of India ए भी तुसी कल याद खने है important question है गया कई बार paper दे वीचे पुछे गया कि first law officer कौन हों दा country ते ए है गया है attorney general ते इना दे related जे article पुछा जाए ते article केड़ा हम दा है article 76 article 76 जड़ा है गया attorney general of India नो लेके है गया जड़े first law officer हों दे है country दे the next question है गया who preside over the joint session of Indian parliament ते जड़ा Indian parliament दा joint session हों दा है राज्य सवा ते लोग सवा दा उन्हों preside कौन करदा है या फिर head कौन करदा है ते एदा सही answer हो गया है speaker of log sabah ते जड़ा joint session हों दा है Indian parliament दा log sabah ते राज्य सवा दा उन्हों head कौन करदा है ते ओ करदे है speaker of log sabah मान लोग की speaker of log sabah किसी करके absent हो गया है ते इना दी जगह ते कौन head करेगा joint session दो ते ओ head करेंगे deputy speaker एक गल तुसी याद रखनी है ठीके जी I hope तानों समझे लाग गया होना कि joint session of Indian parliament दो कौन head करदा है ओ करदे speaker of log sabah जे कर किसी वज़ा करके speaker of log sabah नहीं है अपनी seat दे होते या फिर vacan है गया seat ते कौन head करदा है deputy speaker of log sabah ठीके जी एनी गल तुसी याद रखनी है next question वाल वाद दे है next question है which has become a legal right under 44th amendment ते एस question दे विच क्या गया कि ऐसा केड़ा article सी गा जेड़ा पहले fundamental right सी गा बाद विच उनू legal right बना गया केड़ी amendment दे नाल 44th amendment दे नाल ते ऐसा केड़ा article सी गा पहले fundamental right दी लिस्ट आन्दा सी गा उनू fundamental right दी लिस्ट कट के एक simple legal right बना आजता गया केड़े constitution amendment दे नाल एसी गा 44th constitutional amendment act 1978 दा ठीका जी एगल भी तुसी याद नी है केड़ा amendment सी गी 44th constitution amendment act 1978 दा सी गा amendment ते right to property नू उना ने fundamental right दी लिस्ट चुकाड के एक simple legal right बना आजता गया ते जे कर पुछे जाए question की हून एदी position की है गया right to property दी ते किस article दे अंडर आदा हून ते ए आदा है गया 300A ए भी काल तुसी याद आदा है एभी question पुछे जान दा की हून इस time ते दी position की है ओ है गया article 300A ठीक है जी I hope तानो समझ लाग गया होना जे कर session वदी है लाग रहा ते please like कर दो इस video नू ते जे कर हले subscribe नहीं किता ते subscribe भी जरूर कर दो ते next question वाल वाद दे है ते next question है which article of the Indian constitution has the provision for national emergency the important question है कि इसा डे constitution दे वीचे केड़ा आर्टिकल है गया जड़ा national emergency नाल डील करता है ते केड़ा आर्टिकल है गया ते ए आर्टिकल है गया article 352 ठीक है एक गलतोसी याद रखने है इस तो इलावा मैं तानो जिन्हें अभी इंडियन constitution दे वीचे तेने पर कार दी इमरजwijंसियां देती हूँ है तो मैं तहनल उसारे के दाद देना कि national emergency है गया ठीक है तोन शोर दे वीचे दाद देना कि national emergency है गया एक state emergency है तो एक financial emergency है तो जड़ी national emergency नूं लेके है गया मैं तहना दास्ता की articles 352 है गया तो मीचैरा स्टेट अमर्जंसी जिन्हों आपा प्रेज़ेंट रूल भी कहने है ते नैशनल अमर्जंसी अदो लगदी है जदो किसे तरह आंदा लडाई दूसरी कंट्री देना लहाई या फिर कोई इंटरनेट डिस्टर्बेंस हो जे ते स्टेट अदो लगदी जदो कोई स्टेट तुसी याद रखना है, आर्टिकल 356 है गया, स्टेट एमर्जनसी नो लगा कि या फिर कॉंस्टिटूशनल एमर्जनसी भी क्या जानदा है नूँ, ते तीसरी नो दिया है, फानेशनल एमर्जनसी जदो साधी कंट्री फानेशनली इन्स्टेबल होजी अदो है, एमर्जनसी लगाई जान दिया पर हाले तक कदीव नहीं लगी है, फानेशल एमर्जनसी ते इधे इलेट इड़ा आर्टिकल होगए, आर्टिकल 360, और इभी गाल तुसी याद रखनी है, तिन्नो चीज़ा तुसी याद रखनी है, कि नेशनल एमर्जनसी नो लेके इड़ा आपर हाउस या फिर जिननों कहने आए राज्यसभा कैन बी नॉमिनेटेट बाइद प्रेजिडेंट आफ इंडिया मतलब की राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा देवीचे किन्ने मेंबर अपॉंट किते जा सकते हैं इंडियन प्रेजिडेंट द्वारा बारा मेंबर अपने काम देविच जिनननों महारत हासल है उस तरह देविच जिनननों नॉमिनेट किता है जान दा है प्रेजिडेंट द्वारा विच फॉलिंग आर्टिकल्स या फिर आर्टिकल्स कैन नोट बी सस्पेंडड इवन डूरिंग दा एमर्जंसी जिसना कि तो नों पता होए कि केड़े आर्टिकल्स है गया जिड़े एमर्जंसी लगनते भी सस्पेंड नहीं होंदे या फिर कह सकते है जिड़े आर्टिकल्स एमर्जंसी दे दुरान भी खतम नहीं होंदे तो ए आर्टिकल्स है गया आर्टिकल्स वी ते एक ए गाल तुसी याद रखने है यह कोशन Assembly of the India was ते इस question विचे क्या गया कि जदो Constitution Assembly ने एक drafting committee बनाए सेगी Constitution नो draft करने लई ते ओधा उना ने chairman किनो नुक्त किता सीगा ते उना ने किता सीगा Dr. B.R. Ambedkar जी नो appoint as chairman of a drafting committee एक अलतुसी याद अखनी है ते very very important question बनादा है ते एक्जाम दे point of view ना ते next question वाल वाद्दे है next question हैगा Article 18 of the Indian Constitution deals with ते Article 18 जड़ा है गया किस चीज नो deal करता है ते एदा answer हैगा Abolition of the title Abolition of the title जड़ा हैगा Article 18 है एदे विच क्या गया कि किसे भी तरह था citizen नो किसे भी तरह था title नहीं देता जाएगा जिसना की पहले time ते देता जाएगा राजा, महा, राजा या इस तरह था title दे नाल है के हिनो बुकारे जाएगा जाएगा ते अज दे time ते जड़ा article 18 है गया और सारी चीजा नो abolish करता है किसे भी तरह था था अबोलिश करता है ठीक है यादर क्यों article 18 abolition दा title जेकर अपाँ abolition the untouchability दी गाल करिये ता एदे लेटे जड़ा article है गया, वो केड़ा है गया article 17 ये भी गल तो सी याद दखनी है वी question पुछे जानदा है ते एदे तो इलावा जेकर abolition the child labor दी गल करिये ता एक एदे आर्टिकल हैगा article 24 दे वीचे जड़ा आनदा हैगा abolition the child labor ठीक है ये भी गलतों सी याद दखनी है ये भी important question हैगा important mark कर लो next one next question हैगा next question हैगा who has the right to decide whether a bill is a money bill or not ते जिस्तां के ता नो पता है कि राज्य समय ये लोकसावद विचे कोई भी bill आनदा है गया तो कई बार money bill भी हो सकता है या फिर कोई होर bill भी हो सकता है ते कौन decide करदा है कि जड़ा कोई भी bill आ रहे है money bill है या फिर कोई simple bill है ये भी question काफी बार पुच्छा भी गया ते एदा जड़ा सही आंसर है वह है गया speaker of log से बाले speaker of log से वह जड़ा है गया decide करदे कि केड़ा bill जड़ा आ रहे है money bill है या फिर कोई simple bill है ठीक है तो इस तो इलावा जे कर अपा कुछ करना president दे वारे जे कर अपा कर लिए ते जड़ा president नो लाए कि जड़ा article है किसा डे इंडिया दे विच एक president होना चाहिए था इदे लेटे जड़ा constitution दे विच आर्टिकल है गया president नो लाए कि ओ केड़ा है आर्टिकल 52 ठीक है एक अलतोसी यादख नहीं आर्टिकल 52 की कहनदा है किसा डे country दे विच एक president होना चाहिए था इस तो इलावा जी कर अपा गाल करिये था आर्टिकल 61 जड़े important article है गया मैं ता नो कवर कराने है president दे लेटे आर्टिकल 61 ते जड़ा president दे impeachment जे तुह वर्ट सुनया है impeachment याँ मतलब कह सकते है कि removal ते removal नो लाए कि impeachment नो लाए कि जड़ा article है गया president तो ओ है article 61 तो इस तो इलावा एक को और important article है गया article 72 तो इस article दे विच की आंदा है कि pardon powers president दिया pardon powers मतले कि शमा करन दी शक्तिया जिस तरह कि आर्जी लाई ये तो नो शमा कॉन कर सकता है president कर सकता है इस तन दी जड़ी powers है गये शमा करन दी पावर्स ओ प्रेजडेंट दी केड़े article दे विच आंदिया article 72 दे विच impeachment या फिर removal दे जड़ा concept है गया ओ किदे विच आंदा है गया article 61 दे विच ठीक है एक आल तुस या दखने है तो इस तो इलावा जे country दे विच प्रेजडेंट होने ओ केड़ा article है गया प्रेजडेंट दे विच आंदिया इंपोर्टन आर्टिकल है गया ए विच तुस या दखने है इस तो इलावा जेड़ा question दा answer है कि कौन decide कर दा कि money bill है गया या simple bill है गया ओ कौन decide कर दा speaker of log next question next question vice president is ex official chairman of vice president ऑपर आश्रपती ओ कित्थों दे ex official chairman होन दे राज्य सबा दे एक अलतो सी याद रखनी है vice president होन दे ex official chairman होन दे simple chairman होन दे next question next question question है गया दा Indian Parliament consist of indian parliament होन दे ते दा सही answer है गया president raja sabha ते लोग sabha एना तिनननों मेलके जड़ी साड़ी होन दे आगी है इंडियन परलीमेंट बनी होन दे ठीक है जी next वात दे next है गया the national anthem was adopted by the constitution assembly ते साड़ी जड़ा national anthem है साड़ी constitution assembly दारा कदो अपनाया गया ते ए अपनाया गया चोवी जनवरी उनिस सो पंजानू एक अलतुसी यादख निया कि चोवी जनवरी उनिस सो पंजानू साड़ा national anthem जड़ा है गया साड़ी constitution assembly द्वारा adopt किता गया या फिर अपनाया गया ठीक है जी important question है गया next है गया which one of the following article deals with the governor of the state ते केड़ा आर्टिकल है गया जड़ा governor of state ना deal करता है ते easy question है गया ते है आर्टिकल 153 ते गलत उसी यादख निया कि governor of state नो लाए केड़ा आर्टिकल है आर्टिकल 153 ठीक है जी the next question है गया to become a member of लोकसभा what should be the minimum age of the candidate candidate मतलब की लोकसभा member बनने दे खर कटट तो कट किनी उमर होनी चाहिए तो यह होनी चाहिए थर पच्ची साल दी उमर ठीक है यादखना है कि लोकसभा दा मेंदन दे लें 25 साल उमर होनी चाहिए है जेकर आपा राज्यसभा दी गल करिये मिनिम्म म किन्टी उमर होनी चाह दी है कि यही है ती साल insurance पसंद आया हुए आया धी गुज्ञ आए तो पसंद आया धी प्लिज लाइक करो वीडियो नूँ जात्यो जाद आपने दोस्टां शेर करो चैनलम e दे चैनली भी subscribe कर लो ते किसए भी तरहा ज्याद ये कर तानुट है गया तो तुसी सानुआ comment कर सकते तरह वीडियो सतले ते कोई भी किसे भी तरहा दी suggestion सानुदना चांदे हो विट उसी थले कमेंट सा नू कर सकते यह इस तो इलावा सा नो तुसी फेस्बूक तो फोलो कर सकते यह ते मिलदे ता नो नेक्स वीडियो देबी चे ता तक लेए थैंक यू जाहिंद झाल झाल